ये खबर अरशद के खून के बारे में है। आप सब जानते हैं इसके बारे में। ISH News ने इस बारे में दो वीडियो जारी किए थे। आप नीचे लिंक पे इसे देख सकते हैं। अब मैं आपको थोड़ा बता दूं कि ये कत्ल कहाँ हुआ था। सबको डाउट था कि ये होटल में या किराए के घर में, किसी को पता नहीं चल रहा था कि ये कहाँ हुआ था। मैं आपको बता दूं कि पेपर में कहा गया है कि ये जय के घर पे हुआ था, जहाँ कोई नहीं रहता, उसकी फैमिली और कहीं रहती है। उन्होंने वहाँ पार्टी की और फिर उसके बाद अरशद का कत्ल कर दिया। ये पूरा रिकॉर्डिंग ये सब वायरल हो गया। आप सबने ये खतरनाक वीडियो देखे हैं, मैं आपको फिर से नहीं बताना चाहता। अब इसमें अपडेट आया है। Times of India newspaper में कहा गया है, जिसका ट्रांसलेशन मैं आपको करके बता रहा हूँ। बहुत सारी चीज़ें पहले जैसी ही है, सिर्फ जो अपडेट है वो बताता हूँ। पहला कि शिवजीत और जय, उसे एक लड़की ने फ़ोन किया था। वो लड़की का नाम पेपर में नहीं दिया गया है। फ़ोन पर पुलिस को लगता है कि ये फ़ोन जय के लिए था और वो लड़की ने पूछा कि काम हो गया, बस इतना ही पूछा। ये लड़की का नाम नहीं बताया गया और ये जांच चल रही है। दूसरा ये कि जय और अरशद के बीच छः महीने पहले बहुत झगड़ा हुआ था, जिसमें अरशद ने जय को बहुत पीटा था, तो शायद ये बदला लेने के लिए उसे मार दिया होगा। तीसरी बात यह है कि शिवजीत जब अरशद को पीट रहा था तब जय क्या कर रहा था, वो रिकॉर्डिंग कर रहा था, प्लस उसने जगपाल को कॉल किया था, ऐसा पेपर में कहा गया है। अब दूसरे न्यूज़पेपर Indian Express में जो कहा है उसको मैं ट्रांसलेट करके बताता हूँ। आपको याद है ISH News ने पहले खबर जारी की थी, उसमें कहा गया था कि अरशद की बीवी रुखसाना, उसका सांकेतिक नाम ये है, ये याद रखना। पेपर में कहा गया था कि रुखसाना अपना बयान बता रही है इशारे से और उसकी बेटी उसे ट्रांसलेट कर रही है। ये बहुत ही दुखद था और वो डिमांड करते हैं कि इन तीनों को स्ट्रिक्ट पनिशमेंट दी जानी चाहिए। आपको याद है, अब ये कहानी में बहुत बड़ा मोड़ आ गया है। पुलिस ने अब रुखसाना को गिरफ्तार कर लिया है। अरशद की बीवी रुखसाना को गिरफ्तार कर लिया गया है। अब पेपर में दो अलग-अलग खबरें छपी थी। ये बहुत ही शॉकिंग था। मैं आपको बताता हूँ क्या हुआ। जय से जब पूछताछ की गई तो जय ने कहा कि मैंने कुछ नहीं किया था और मैं तो सिर्फ रिकॉर्डिंग कर रहा था और कॉल कर रहा था। फिर और पूछताछ की गई और पुलिस ने जब जांच की, जय का कहना था कि शिवजीत ने इसको मारा था, मैंने कुछ नहीं किया। पुलिस ने जब जांच की, फ़ोन की, वीडियोस की सब, तब उन्हें एक लड़की के बारे में पता चला और ये थी रुखसाना, जिन्होंने प्लान किया था। रुखसाना और जय का अफेयर चल रहा था और इन दोनों ने मिलकर साजिश रची थी। वो अरशद को मारना चाहते थे और इसीलिए शिवजीत को लेकर आए थे ताकि ये दोनों बच सके।
इसीलिए पुलिस ने रुखसाना को अरेस्ट कर लिया। कितना शॉकिंग है। दूसरा, पुलिस ने यह बताया कि जगपाल का क्या काम था, उसे फोन कर इस बारे में क्यों बताया गया और वो ये मर्डर क्यों देख रहा था। जो शुरुआत में जो पुलिस को पूरा वीडियो मिला कि जब वो शराब पी रहे थे, जब उसे उसके कपड़े निकाले गए, ये सारा वीडियो जब उसे हथौड़ी से मारा गया, सोशल मीडिया पे ये वीडियो पूरी तरीके से नहीं दिखाया गया था। पुलिस को पूरा वीडियो मिल गया है। और जय ने जब जगपाल को कॉल कर बताया, ये सारी खबर पुलिस के पास है और पुलिस सोच रही है कि जगपाल का इसमें क्या काम है, क्या उसने मर्डर करवाया था। पुलिस इसकी जांच करेगी। पुलिस को लगता है कि जगपाल एक बहुत ताकतवर लीडर है और अरशद उसकी टक्कर में आ रहा था, इस डर से उसने उसे मरवा दिया। लेकिन ये साफ नहीं है, पुलिस जांच कर रही है। तीसरी बात यह थी कि पुलिस को बहुत शॉकिंग खबर मिली है कि Deaf समुदाय में कुछ ऐसे लोग थे जिनका नेटवर्क बहुत स्ट्रांग है। पुलिस ने तो बाद में जय को गिरफ्तार किया, उसके पहले ये जो वीडियो था और जो कॉल थी, ये सारी खबर Deaf समुदाय में दो तीन लोगों को पहले ही पता चल गई थी। वे उन्होंने वीडियो भी देखा था और वे जानते थे कि अरशद मर चुका है और फिर पुलिस ने जय को गिरफ्तार किया। तो पुलिस ने अब ठान ली है कि पुलिस गहन जांच करेगी, सिर्फ शिवजीत, अरशद, जगपाल और रुखसाना की नहीं, बल्कि अब पूरी Deaf समुदाय में सबकी जांच की जाएगी और गहन जांच होगी, ऐसा पुलिस का कहना है। आपने देखा ये न्यूज़पेपर में क्या कहा गया है। अब ISH News देखते रहिए। पेपर में जो भी कहा जाएगा उसका हम ट्रांसलेशन आपके पास लाते रहेंगे।